नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूटूब चानल पर जिस पर मैं आपको बताऊंगी किस तरह एक लॉंग से प्रचंड वशी करण किया जाए जी हाँ, सिर्फ एक लॉंग और कोई सामगरी नहीं चाहेगे सिर्फ एक लॉंग से किस तरह प्रचंड वशी करण कर सकते हैं, किस तरह किसी व्यक्ति को पूर्ट अपना बना सकते हैं एक लॉंग के मार्धियम से तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि आखिर करना क्या है हमें सिर्फ एक लॉंग लेनी है और इस एक लॉंग को हमें अपने मुह में दबा कर रखना है जी हाँ और उस व्यक्ति का ध्यान करना है जिसे हम वश में करना चाहते हैं जब ये लॉंग आपने अपने मुह में रख रखे हो तो आपको उस व्यक्ति का ध्यान करना है उसके बारे में सोचना है जी हाँ, आप उस व्यक्ति के बारे में सोचिए जब आप ये लॉंग अपने मुह में रखेंगे और जब आप ये लॉंग अपने मूँ से निकालेंगे, वो व्यक्ति आपकी बोली बोलने लगेगा जी हाँ, कुछ ऐसा ही असरदार वशीकरण है ये जी हाँ, ये शक्तिशाली वशीकरण है, सिर्फ एक लॉंग से प्रचंड वशीकरण है तो इस विधी को अपनाईए और एक लॉंग के माध्यम से किसी व्यक्ति को अपना बनाईए, किसी को इस हद तक अपना बनाईए कि वो आपके दूर जाने के नाम से ही काप जाए वो ड़ जाए कि आप अगर उन्से दूर चले गए तो होगा क्या? वो अपनी जिंदिगी कैसे जीएंगे? जी हाँ, इतना प्रचंड वशीकरण है ये तो इसे करने से पहले ही जरूर सोच लिजेगा कि आप उस व्यक्ति को वश में करना ही चाहते हैं तभी स्विधी का प्रयोग किजेगा तभी इस वशीकरण को अपनाईएगा तो दोस्तों किस तरह एक लौंग किसी व्यक्ति को वश में करने में साथक सिद्ध हो सकती हैं ये बताया मैंने आपको बताया कि किस तरह एक लौंग के माध्यम से आप सामने वाले व्यक्ति को वश में कर सकते हैं लेकिन इन सब की भी एक शर्थ होती है इस वश्यकरण की भी एक शर्थ है अगर शर्थ को आप मानेंगे तभी ये वश्यकरण साथक सिद्ध होगा और वो शर्थ ये है कि इसके बारे में आपको किसी को बताना नहीं है एक लॉंग आपको मुह में रखनी है लेकिन इसकी जा चलना चाहिए कि आपके मुह में एक लॉंग है क्योंकि अगर इसकी जानकारी किसी को हो गई तो यह वशीकरण साथ तक नहीं होगा मतलब यह वशीकरण काम भी नहीं करेगा तो इसलिए इस बात का ध्यान रखेगा कि इसके बारे में किसी को कोई भी जानकारी ना हो कि अगर जानकारी हो गई तो वशीकरण अपना असर नहीं दिखा पाएगा और आपको लगेगा कि यह तरीका गलत है बलकि यह तरीका सही है लेकिन आपका इसके बारे में चर्चा करना या किसी को जानकारी देना यह गलत है दशको वशीकरण अपना असर तबी दिखा पाता है जब इसके बारे में किसी से जिक्र ना किया जाएग्यास उसके बाद ये वशीकरन करते हैं तो ये वशीकरन कभी भी साब थक स्विद्र नहीं होंगे तो इसलिए कोई भी विधी अपनाने से पहले इस बाद तक खास तोर पर ध्यान रखेगा कि वशी करन करने से पहले, खासकर ये विधी अपनाने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको इसका जिक्र नहीं करना है किसी से, कोई बात नहीं करनी है, बस अपने मन में ठान लीजिए, उस व्यक्ति का ध्यान कीजिए और वशी करन हो गया, इतना सिंपल वशी करन है कि कि आप किसी को भी कभी भी अपना बना सकते हैं कोई और समस्या है कोई जानकारी चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो नंबर दिखाया गया उस नंबर पर कॉल कीज़े बात कीज़े आपकी अब समस्या का समधान होगा आपको हब जानकारी दी जाएगी किसी और वर्शीकरन के बार में या कोई ऐसी समस्या है जिसका समधान आपसे नहीं हो रहा है तो इस आपकी समस्या का समधान फोन पर किया जाएगा फोन कीजिए आपकी समस्या का समधान होगा और आपको एक खुश हाल जर्विगी मिलेगी जी हां तो फिलाल दीजिए इजाज़त फिर हाजर होंगे एक कौन नए तरीके के साथ कि किस तरह आप खुद को खुश रफ पसे हैं।